हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूँ, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। अपने हाथ की वीडियो बनवाने के लिए या फिर फ़ोन कंसल्टेशन लेने के लिए आप स्क्रीन पर दिखाए गए मेरे इस नंबर के ज़रिए संपर्क कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक रेक्टेंगुलर शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक hard working and analytic type की पर्सनैलिटी को। और अगर हम इनकी फिंगर्स की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे फिंगर्स मीडियम लेंथ में है और सभी फिंगर्स के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएं नज़र आएंगी। इस तरह की रेखाओं का सभी फिंगर्स पर मौजूद होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति काफ़ी मिलनसार स्वभाव के होते हैं। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले होते हैं। एक बहुत अच्छी पर्सनैलिटी आपको ऐसे व्यक्ति की देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी पर्टिकुलर फिंगर्स की बात करें तो इनकी तर्जनी उंगली यानी गुरु फिंगर बहुत अच्छी लंबाई में है। इस फिंगर का अच्छी लेंथ में होना, अच्छी थिकनेस में होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी नॉलेजेबल होगा। ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज़ काफ़ी अच्छी होती हैं। दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी, दूसरों को रास्ता दिखाने वाली नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लेंथ में इनकी शनि फिंगर यहाँ पे नज़र आ रही है। शनि फिंगर का अच्छी लंबाई में होना, अच्छी थिकनेस में होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी मेहनती नेचर का होगा। एक डिसिप्लिन्ड पर्सनैलिटी, एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर इनकी सूर्य फिंगर को देखा जाए, आप यहाँ पर देख पाएंगे इनकी सूर्य फिंगर लंबाई में काफ़ी अच्छी है। इनकी तर्जनी के इक्वल पहुंचती हुई इनकी सूर्य फिंगर आपको नजर आएगी। इस तरह की लंबी सूर्य फिंगर का होना व्यक्ति को क्रिएटिव नेचर का बनाता है। ऐसे व्यक्ति की आर्टिस्टिक क्वालिटीज बहुत अच्छी होती हैं।
ऐसे व्यक्ति जिनकी सूर्य फिंगर लंबी हो, एक अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी कामयाब रहते हैं। लेकिन साथ ही साथ ऐसे व्यक्ति थोड़े से रिस्क टेकर स्वभाव के भी होते हैं। जीवन में रिस्क लेने से नहीं डरते और कई बार तो ऐसे व्यक्ति अपनी इन्वेस्टमेंट्स के मामले में भी रिस्क ले लेते हैं। कई बार अपने धन को ऐसी जगहों पर लगा देते हैं जहाँ पर लॉस की संभावनाएँ हों, जैसे शेयर मार्केट है, क्रिप्टो करेंसीज हैं, म्यूचुअल फंड्स हैं, मल्टी लेवल मार्केटिंग है। ऐसी चीज़ों की तरफ भी व्यक्ति की रुचि आपको देखने को मिल सकती है। अगर हम इनकी मरकरी फिंगर को देखें तो थोड़ी सी लो सेट होती हुई मरकरी फिंगर आपको नजर आएगी। फिंगर्स के नीचे अगर एक लाइन ड्रॉ की जाए तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि फिंगर, इनकी गुरु फिंगर तीनों की तीनों काफी हाई सेट हैं, काफी ऊपर से शुरू होती हुई, जबकि इनकी मरकरी फिंगर काफी नीचे से शुरू होती हुई नजर आएगी आपको, जिसको हम लो सेट फिंगर कहते हैं। मरकरी फिंगर का लो सेट होना व्यक्ति को थोड़ी शाई नेचर देता है, थोड़ा हेजिटेशन भरा स्वभाव आपको ऐसे व्यक्ति का देखने को मिल सकता है, जबकि इस फिंगर की लंबाई काफ़ी अच्छी है। आप यहाँ पर देख सकते हैं यह फिंगर लंबाई में सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज के करीब पहुँचती हुई। इस तरह की लंबी मरकरी फिंगर का होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति के कम्युनिकेशन स्किल्स और ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन काफ़ी अच्छा रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी मरकरी और सूर्य फिंगर के बीच में एक अच्छा गैप बनता हुआ, इस एरिया में इस तरह का गैप बनना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफ़ी इंडिपेंडेंट नेचर का होगा। थोड़ा जिद्दी स्वभाव भी ऐसे व्यक्ति का आपको देखने को मिल सकता है। ऐसे व्यक्ति अपनी मनमर्जी के मालिक होते हैं। ऐसे व्यक्ति जो काम करने की एक बार ठान लेते हैं फिर उसको कर कर ही छोड़ते हैं। कुछ इस तरह का स्वभाव भी आपको देखने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को। उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफ़ी उभरा हुआ है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूँगा। यह जो इतना हिस्सा है आपको इनकी हथेली में उठा हुआ नजर आएगा। यहाँ से कुछ रेखाएं नीचे से ऊपर का रुख करती हुई, इन रेखाओं को प्रोग्रेस लाइंस कहा जाता है। अगर किसी व्यक्ति के हाथ में गुरु पर्वत पर ऐसी रेखाएं नजर आएं तो यह व्यक्ति को बहुत अच्छी तरक्की दिलवाने में हेल्प करती हैं। इसी के साथ साथ आपको कुछ इस तरह से आड़ी रेखाएं भी यहाँ पर नजर आएंगी। इन रेखाओं को लाइंस ऑफ सिंपथी भी कहा जाता है। और ऐसी रेखाएं अगर हाथ पे मौजूद हों तो इस तरह की फॉर्मेशन को गुरु वलय भी कहा जाता है। गुरु पर्वत पर ऐसा साइन होने से व्यक्ति आध्यात्मिक नेचर का होता है। ऐसा व्यक्ति 40 वर्ष की एज के बाद समाज में काफ़ी अच्छा मान सम्मान पाने लगता है। ऐसे व्यक्ति की रुचि अध्यात्म और सोशल वर्क की तरफ भी जाने के चांसेस काफ़ी अधिक देखने को मिलते हैं। अगर हम इनके शनि पर्वत की बात करें तो आप देखेंगे यह माउंट आपको हल्का सा दबा हुआ नजर आएगा। अगर किसी व्यक्ति का शनि पर्वत दबता है और शनि रेखा में हमें कुछ गैप नजर आए तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में काफ़ी सारे उतार चढ़ाव रहते हैं। ऐसे व्यक्ति को काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना अपने जीवन में करना पड़ सकता है। अब यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो शनि रेखा है उसमें भी आपको कुछ ब्रेक्स नजर आएंगी, कुछ साथ साथ पैरेलल चलती हुई रेखाएं और कुछ रेखाएं इनकी शनि रेखा को काटती हुई। यह इनकी शनि रेखा है, नीचे से काफ़ी अच्छी शुरू होती है और आगे चलकर यह हल्का सा वीक हो रही है। यहाँ से दोबारा से शुरू और साथ में यहाँ से भी पैरेलल एक लाइन चलती हुई। इस तरह से दो से तीन भाग्य रेखाएं अगर एक साथ चल रही हो तो ऐसे व्यक्ति एक ही समय पर एक से ज़्यादा काम करने वाले होते हैं। ऐसे व्यक्ति जिनकी मस्तिष्क रेखा यानी यह वाली जो रेखा इसको मस्तिष्क रेखा कहते हैं, इसके ऊपर यह रेखा कई हिस्सों में बढ़ जाए और एक से ज़्यादा रेखाओं के शेप में नजर आए तो ऐसे व्यक्ति 40 के आसपास की एज के बाद काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहते हैं। उससे पहले आपको कुछ स्ट्रेस लाइंस नजर आएंगी जिसकी वजह से ऐसे व्यक्ति को काफ़ी सारे अप्स एंड डाउन्स 40 की एज से पहले देखने को मिल सकते हैं। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे इनका जो सूर्य माउंट का एरिया है हल्का सा फ्लैट है। सूर्य रेखा भी आपको यहाँ पर थोड़ी सी कमज़ोर पड़ती हुई नजर आएगी, कुछ रेखाएं इनकी सूर्य रेखा को टच करती हुई, इसकी वजह से जीवन में यश की कमी रहती है। ऐसा व्यक्ति जिनका सूर्य माउंट फ्लैट हो, सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा स्ट्रांग ना हो, दूसरों के लिए ऐसा व्यक्ति कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कहते हैं। हाथ में मनी ट्रायंगल की फॉर्मेशन हो रही है जो काफ़ी अच्छी चीज़ है। आपको दिखाना चाहूँगा यहाँ पर हाथ में इनके एक बहुत अच्छा मनी ट्रायंगल बनता हो। मनी ट्रायंगल तीन रेखाओं से बनता है। सबसे पहले यह रेखा जिसको फेट लाइन यानी भाग्य की रेखा कहते हैं, यह रेखा जिसको कहा जाता है मस्तिष्क की रेखा यानी माइंड लाइन, और यह जो रेखा है इसको कहा जाता है मरकरी लाइन। यहाँ पर यह रेखा थोड़ी सी कमजोर पड़ रही है और कुछ हल्का गैप बना रही है, जबकि एक काफ़ी फाइन और काफ़ी अच्छा मनी ट्रायंगल इनकी हथेली में कंप्लीट हो रहा है, जिसकी वजह से ऐसा व्यक्ति धीरे धीरे कर कर जीवन में काफ़ी अच्छा धन कमा पाने में और संचय कर पाने में यानी अकुमुलेट कर पाने में कामयाब रहता है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके हाथ में इनका जो Mercury Mount है, यहाँ पर भले ही थोड़ा सा लो सेट है लेकिन काफ़ी उभरा हुआ और Mercury Mount की तरफ चलने वाली रेखाएं मौजूद हैं। यह रेखाएं जिन्हें हम Mercury Lines कहते हैं, इन रेखाओं में अगर ब्रेक्स नजर आती हैं तो यह व्यक्ति को कुछ हेल्थ इश्यूज भी देती हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम से जुड़ी समस्याओं का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है। लेकिन ऐसी रेखाएं होने से ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन काफ़ी अच्छा होता है। ऐसा व्यक्ति अगर जॉब में भी चला जाता है तो वहाँ पर ऐसा व्यक्ति अपने स्ट्रॉन्ग कम्युनिकेशन स्किल्स का इस्तेमाल करते हुए बहुत अच्छी तरक्की पाता है। लेकिन अगर बिजनेस करता है या कोई भी साइड बिजनेस या ट्रेडिंग करे तो वहाँ पर भी काफ़ी अच्छा लाभ होने के योग इस तरह की Mercury Lines की वजह से जीवन में बनते हैं। Mercury Mount को देखा जाए तो यहाँ पर भी आपको खड़ी रेखाएं, कुछ इस तरह की रेखाएं नजर आएंगी। इस तरह की रेखाओं को हीलिंग लाइंस कहा जाता है। ऐसी रेखाएं अगर हाथ पे मौजूद हो तो ऐसा व्यक्ति दूसरों की प्रॉब्लम्स को दूर करने वाला होता है। ऐसा व्यक्ति अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर कर सकता है। ये काफ़ी अच्छा हीलर ऐसा व्यक्ति साबित हो सकता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी लाइन ऑफ हार्ट को, यह रेखा काफ़ी लंबी है और सीधा इनके गुरु पर्वत पर पहुंच रही है। इस तरह की रेखा का होना व्यक्ति को दिल का बहुत अच्छा इंसान बनाती है। जिनकी भी हृदय रेखा यहाँ तक गुरु माउंट तक पहुंच जाए, ऐसे व्यक्ति काफ़ी ईमानदार होते हैं, लॉयल होते हैं और दूसरों की हेल्प करने वाले होते हैं। काफ़ी अच्छी हार्ट लाइन यहाँ पे नज़र आ रही है। लेकिन आप एक चीज़ और देखेंगे, इनकी हार्ट लाइन पर आपको यहाँ से कुछ डाउनवर्ड ब्रांचेस नज़र आएंगी जो इन्हें कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज दे सकती हैं। ऐसी ब्रांचेस होने की वजह से व्यक्ति को 40 की एज के बाद कुछ हेल्थ इश्यूज का सामना भी करना पड़ सकता है, जैसे blood pressure, thyroid, cholesterol, diabetes, ऐसी कुछ समस्याएं ऐसे व्यक्ति को परेशानियां दे सकती हैं। तो थोड़ा हेल्थ को लेकर भी ऐसे व्यक्ति को अलर्ट रहने की ज़रूरत मिडिल एज के बाद पड़ेगी। अगर हम इनकी लाइन ऑफ माइंड की बात करें तो आप देखेंगे यह रेखा इनकी जीवन रेखा से, यह जो अभी रेखा ड्रॉ कर रहा हूँ यह जीवन रेखा है, इन इससे एक अच्छे गैप के साथ आगे बढ़ रही है। दोनों रेखाएं शुरू से ही अलग-अलग नजर आ रही हैं। इस तरह का गैप होना इंडिकेट करता है कि ऐसा व्यक्ति काफी इंडिपेंडेंट स्वभाव का होगा। अपने सारे डिसीजंस ऐसा व्यक्ति छोटी एज से ही खुद से लेने लगता है। इस तरह की रेखा का होना व्यक्ति को इंडिपेंडेंट बनाता है। ऐसा व्यक्ति थोड़ा जिद्दी भी होता है, लेकिन डिसीजन मेकिंग ऐसे व्यक्ति की काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलेगी। ओवरऑल एक बहुत ही अच्छी इनकी माइंड लाइन यहाँ पर आपको नजर आएगी, लेकिन बीच-बीच में कुछ स्ट्रेस लाइंस इस मस्तिष्क रेखा को टच करती हुई, क्रॉस करती हुई नजर आ रही हैं।
स्ट्रेस लाइंस का यहाँ पर होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे व्यक्ति को बेवजह की एंग्जाइटी और स्ट्रेस का सामना भी इन रेखाओं की वजह से करना पड़ सकता है। हाथ में काफ़ी अच्छा मिस्टिक क्रॉस बनता हुआ यहाँ पर आप देखेंगे यह एक क्रॉस का साइन इनकी हार्ट लाइन और इनकी माइंड लाइन के बिल्कुल बीच में बनता हुआ। इस तरह के क्रॉस का होना व्यक्ति को काफ़ी अच्छी सिक्स सेंस देता है। आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो सकता है, कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, ऐसी चीज़ों का व्यक्ति को पहले से ही पता चल जाता है। इसके साथ साथ ऐसे व्यक्ति की रुचि ओकल्ट साइंसेस की तरफ भी रहती है, जैसे यह palmistry है, एस्ट्रोलॉजी है, टैरो कार्ड्स, वास्तु, रेकी, ऐसी विद्याओं की तरफ भी व्यक्ति का रुझान आपको देखने को मिल सकता है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप देख पाएंगे इनकी जो लाइफ लाइन है यहाँ पर काफ़ी अच्छी लंबाई में है। एक लंबी जीवन रेखा का होना बहुत ही पॉजिटिव होता है। यहाँ से शुरू होने वाली यह रेखा आपको लगभग यहाँ तक पहुँचती हुई नजर आएगी। इस तरह की लंबी लाइफ लाइन का होना दर्शाता है इनकी एज लगभग 75 से लेकर 80 तक रहने की संभावनाएं रहेंगी। यहाँ पर एक लंबी रेखा अंदर की तरफ आपको नजर आएगी। इसी रेखा को मंगल की रेखा यानी मार्स लाइन भी कहा जाता है। हाथ में मार्स लाइन मौजूद हो तो ऐसा व्यक्ति थोड़ा अग्रेसिव नेचर का होगा। एनर्जी एंड स्टेमिना ऐसे व्यक्ति का काफ़ी अच्छा होता है। मार्स लाइन होने से ऐसा व्यक्ति जीवन में बहुत अच्छी प्रॉपर्टी बना पाने में भी कामयाब रहता है। और अगर हम इनके केतु एरिया पर बनने वाले फिश के चिन्ह की बात करें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कुछ इस तरह से यहाँ पर एक बहुत अच्छा फिश का साइन आपको बनता हुआ नजर आएगा। कुछ इस तरह की रेखाओं के माध्यम से इस एरिया में यह जो साइन बनता है इसी को केतु पर्वत के ऊपर बनने वाला मत्स्य का चिन्ह कहा जाता है। यहाँ पर ऐसा साइन बनने से व्यक्ति को जीवन में कई बार अचानक धन लाभ होता है। आकस्मिक धन के लिए इस चिन्ह को बहुत अच्छा माना जाता है। ऐसा साइन होने से लंबी दूरी की यात्राएं करने के चांसेस बनते हैं। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी के जरिए, इंश्योरेंस के जरिए या फिर इनहेरिटेंस के माध्यम से धन की प्राप्ति होने के चांसेस जीवन में रहते हैं। अगर हम इनके शुक्र पर्वत को देखें तो आप यहाँ पर देख पाएंगे वीनस का जो माउंट है यहाँ पर उभरा हुआ है। यह जो हिस्सा होता है इसको शुक्र पर्वत कहा जाता है। यह माउंट अगर उभरा हुआ हो तो पॉजिटिव होता है। ऐसा माउंट होने से जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं मिल जाती हैं, लेकिन इस माउंट के ऊपर इस तरह की रेखाओं का होना और इस तरह की मैश जैसे चिन्ह का बनना फैमिली लाइफ के लिए अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से व्यक्ति को अपने रिलेशनशिप्स को लेकर दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। मैरिड लाइफ में भी ऐसे व्यक्ति के डिस्टर्बेंस इस तरह की रेखाओं की वजह से होने की संभावना देखने को मिलती है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो यह एरिया काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर कुछ हल्की आड़ी रेखाएं मौजूद हैं जिस वजह से थोड़ी बेचैनी रह सकती है, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा समस्याएं हमें इनके मून एरिया से नज़र नहीं आ रही। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊँ, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे व्हाट्सएप पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।